ये देखिए दोस्तों, इतनी ठंड के मौसम में भी हमारा इडली का बैटर कितनी अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है। इससे आपकी इडली बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगी। तो इस वीडियो में मैंने ये फुल प्रूफ रेसिपी आप सभी के साथ डिटेल में शेयर करी है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और इस बैटर से आप आपे बना सकते हो, उत्तप्पा बना सकते हो, डोसा बना सकते हो। तो बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे, चलिए चलते किचन में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिए और एक कप उड़द की दाल लिए। टू इस टू वन का रेशो रखना है आपने, जितने चावल लिए उससे कम आपको उड़द की दाल लेनी है। भिगोने से पहले हमें चावल और दाल को अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद इसे तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देना है। यहाँ पे अगली क्लिप में आप देख सकते हो दाल और चावल ने पानी को अच्छे से एब्सॉर्ब कर लिया है। अब हम इन दोनों को मिक्सी में पीस लेंगे। पीसते वक्त हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो चावल पीसने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी। अब हम दाल को भी पीस लेंगे और पीसने के बाद दोनों को एक साथ आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका एक स्मूथ बैटर बना लेंगे और फिर इसमें थोड़े से मेथी के दाने ऐड करेंगे ताकि जो हमारा फर्मेंटेशन का प्रोसेस है वो थोड़ा सा जल्दी हो जाए। विंटर सीज़न में इसे वैसे भी फर्मेंट होने के लिए थोड़ा सा टाइम नॉर्मल सीज़न से ज़्यादा लगता है, तो इसे 10 से 12 घंटे के लिए हमें फर्मेंट होने के लिए छोड़ देना है। और उसके बाद आप देख सकते हो आपका एकदम बैटर मतलब ऐसा फूल के ऊपर आ जाएगा। तो आपका ऐसा पतीला लेना है जिसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा हो, क्योंकि ये बैटर बाद में फूल जाता है, तो आप छोटा पतीला लोगे तो फिर बैटर बाहर आ सकता है। तो इसे किसी भी गर्म जगह पे आप रख सकते हो। अगर आप इसे समर सीज़न में बना रहे हो तो ये पाँच से छः घंटे में फर्मेंट हो जाएगा। तो ये देखिए ये कितना फूल चुका है और अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। तो इसकी इडली मतलब एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगी और खाने में भी मतलब मज़ा आ जाएगा। तो चलिए अब फटाफट से इडली बनाना स्टार्ट कर देते हैं इस बैटर की। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और अगर आपको आपका बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो आप बहुत ही थोड़ा पानी डाल के उसे डाइल्यूट कर सकते हो। इसमें सोडा वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसी बैटर से आप इडली, डोसा, उत्तप्पा सारा सब कुछ अच्छे से बना सकते हो। थ्री इन वन है ये बैटर। बस आपको डोसा बनाते वक्त एक काम करना है, इसमें थोड़े से पोहे डालने हैं मतलब भिगो के, ताकि क्या हो जाएगा उससे डोसा थोड़ा सा क्रिस्पी बनेगा। बहुत ही थोड़े डालने हैं और मतलब सारा सब कुछ ये फर्मेंट होने के बाद भी आप डाल सकते हो या भिगोने से पहले भी डाल सकते हो, तो इस बात का ध्यान रखना। तो चलिए फटाफट से अब हम इडली बनाना स्टार्ट कर देते। तो यहाँ पे जो ये इडली का स्टैंड है उसे मैं एक ही बार हमें ग्रीस करना है पहली बारी ऑयल से, ताकि इडली आसानी से निकल जाए। सेकेंड टाइम हमें इसे ऑयल से ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। इडली और डोसा के साथ हम जो सांभर और नारियल की चटनी खाते हैं उसका शॉर्ट्स मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो वो भी आप ज़रूर से जाके देखिए। इडली स्टीमर में हमें नीचे थोड़ा सा पानी डालना है और फिर इसे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रख देना है। इडली अब बहुत ही अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगी।
10 से 12 मिनट के लिए हमें गैस की फ्लेम को हाई ही रखना है, मीडियम या लो पे नहीं रखेंगे हम। अगर आपका बैटर कभी कभार बहुत ज़्यादा पतला हो जाए तो आप क्या काम कर सकते हो, ये जो मोल्ड है ना, थिन कॉटन का कपड़ा बिछा देना है और फिर हमें उसके ऊपर इडली का बैटर डालना है। उससे क्या होगा, आपकी इडलियाँ इजीली डिमोल्ड हो जाएगी, नीचे बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारे फर्स्ट बैच बन के रेडी है। अब हम इसे निकाल लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे हमें ठंडा हो जाने देना है और फिर इसे डिमोल्ड करना है। ये देखिए कितने इजीली डिमोल्ड हो रहे हैं और कितने अच्छे से फूल चुके हैं। ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया था इसका। इसमें ना ही हमने सोडा डाला है और ना ही तेल का तड़का डाला है। कुछ लोग क्या करते हैं, इसमें तड़का डालते हैं जीरा और राई डाल के, उसे भी टेस्ट अच्छा आता है, लेकिन ऐसे प्लेन इडली खाना मुझे पसंद है तो मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। तो हमारा फर्स्ट बैच बन के तो रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मोल्ड्स भी कितने क्लीन निकले, नीचे बिल्कुल भी इडली लगी नहीं है। तो यहाँ पे इडली को अब हम सर्व कर देंगे नारियल की चटनी और सांभर के साथ। तो देखा ना आपने इसका बैटर बनाना कितना इजी है और एक ही बैटर से आप सारा सब कुछ बना सकते हो। तो ये रेसिपी अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ताकि वो भी मस्त इस ठंड के मौसम में इडली बना के खाए। और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल के नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसे ज़रूर प्रेस करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.